Welcome to our channel. दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो एलडीसी की क्या कट ऑफ रह सकती है, वो सबसे सटीक जो पता लगाना की जो मैंने कोशिश की है वो मैं बात आपके सामने रखता हूँ। दोस्तों, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन मार्क्स आपके अलग आएंगे नहीं आएंगे वो सब बात की बात है। अभी आपके जो आंसर की आई है उस हिसाब से कितने नंबर आ रहे हैं वो सारे मेरे को आप, मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन के नीचे कैटेगरी वाइज अलग-अलग लिंक्स दे रखी है, वहाँ जाके आप अपने मार्क्स डाल दो। मैंने मार्क्स को कैटेगरी वाइज, कैटेगरी वाइज डाल रखा है और उसके साथ ही जैसे कि आपके, अ, पैंतीस से कम है तो बिलो थर्टी फाइव, या फिर पचपन से ज़्यादा है या साठ से कम है तो पचपन साठ का, इस टाइप से अलग-अलग मैंने ऑप्शन दे रखे हैं। तो आपके जितने भी मार्क्स हो रहे हैं वो आप वहाँ पे डाल दो और दस दिन के अंदर अपन ये पोल काउंट करेंगे कितने, कितने लोगों ने वोट किया, उस हिसाब से फाइनल कट ऑफ अपन निकाल लेंगे कि भाई इतने लोगों ने वोट किया है उनके हिसाब से इतनी कट ऑफ रह सकती है आपकी। तो ये सबसे मुझे अच्छा तरीका लगा कट ऑफ जानने का। इससे कोई एजम्पशन नहीं होगा कि भाई कोई तुक्का लगा रहा है या कुछ कर रहे हैं। अपने को आप जो जो वोट दोगे उस हिसाब से ही होगी। और इस वीडियो को आप क्या करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा जो एलडीसी का एग्ज़ाम दिया है उन तक पहुंचाओ और उनसे आप वोट डलाओगे, क्योंकि इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी, टीएसपी का इसमें, टीएसपी का और पीएच कैटेगरी का इसमें मैंने नहीं डाला है। मैंने जनरल लिया है कि एससी, एसटी, ओबीसी इन सभी का है, तो आप इनको करवा सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं किन किन जनों का आपका वो आता है, उसी हिसाब से अपन यहाँ पर कुछ कर पाएंगे। तो दोस्तों इसके साथ ही आपने अगर हमारे वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सबसे सटीक आंसर की अपन यहाँ से निकाल सकते हैं।